नमस्कारम सद्गरू मैं बस जानना चाहता हूँ कि शिव के मार्ग और बुद्ध के मार्ग में पुनियादी अंतर क्या है? बुद्ध के मार्ग के बारे में बात करना बहुत आसान है क्योंकि ये बहुत लॉजिकल है ये काफी आसान है और ये एक बहुत लंबी प्रक्रिया है गौतम ने लोगों को आम तोर पर जो तरीके बताए वो हमेशा कई जीवन कालों तक के लिए थे आप इसे आज साफ तोर पर देख सकते हैं बौध भिक्षू हमेशा इस बारे में बात करते हैं खास कर तिब्बत के बौध जिनका बौध संप्रदाए आज दुनिया में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है कुछ राजनातिक कारणों से वो हमेशा कई जीवन कालों की साधना की बात करते हैं तो अगर आपके पास उतना धैर है कि आप कई जीवन कालों तक साधना करने के लिए तैयार हैं तो गौतम का तरीका बहुत असरदार, बहुत लौजिकल और वैज्यानिक है जिसमें आप कदम दर कदम आगे बढ़ते हैं क्योंकि ये जागरुकता का मार्क है जागरुकता के मार्क पर चलने का महत तो ये है कि इसमें मील के पत्थर होते हैं जो आपको बताते हैं कि आप एक मील, दो मील या दस मील तक आगे हैं यह आपको बताता है कि आप कहां हैं, यही इसका सबसे एहम पहलू है, बहुत ज्यादा भरूसे या भक्ती के बिना भी आप विकास कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास एक साधना है, बस इसे करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए, यह साफ तौर पर दिखाता है कि आप पर भी नहीं रखते. आप नहीं जानते कि आप आगे जा रहे हैं या पीछे, लेकिन आप कहीं तो जा रहे हैं, आप बस इतना जानते हैं. ये एक बिना तली के गड़े में गिरने जैसा है, सुनने में डरावना लगता है. मैं चाहता हूँ कि आप समझे गिरने के लिए बिना तली का गड़ा सबसे सुरक्षित जगा है तली वाला गड़ा खतरनाक होता है बिना तली वाला गड़ा पूरी तरह से सुरक्षित है आपका जीवन पूरा हो गया अगर आप बस इसमें कूच जाए बस हो गया, आप बस गिरते रहते हैं अगर आप कभी, क्या किसी ने स्काइडाइविंग किये आपने किये तो अगर आप गिर रहे हैं तब अगर आप कुछ हजार फुट के लिए पैरशूट न खोले तो उस दोरान आपको पता नहीं चलता कि आप नीचे जा रहे हैं या उपर, बस ऐसा लगता है कि आप तैर रहे हैं और ये शांदार होता है सिर्फ जब आप नीचे देखते हैं तो ये धरती बड़ी तेजी से आपके उराती हुई दिखती है अगर ए ग्रह हटा दिया जाए तो ये एक शांदार अनुभव है बस जब आप नीचे देखते हैं तो धरती तेजी से आपकी तरफ आ रही है यही समस्या है गिरना तो आप गिरने को बुरी चीज मत समझिए गिरना जबरदस चीज है क्या आप कभी प्रेम में पड़े हैं? जब आप तली से ठकराते हैं तब समस्या होती है अगर आप बिना तली के गड़े में गिरते हैं तो कोई समस्या नहीं है तो शिविक बिना तली का गड़ा है उनके तरीके बहुत अलग है लेकिन आप उन्हें उस तरह सीमित नहीं कर सकते साथ अलग-अलग शिश्यों के साथ सब्त रिशी, प्राचीन काल के साथ जाने माने रिशी उन्हें शिव ने साथ बुन्यादी तरीके सिखाए जिन से कोई इंसान अपनी चेतना की गहराईयों में जा सकता है इन साथों से वो साथ के मल्टिपल्ज में और आगे तक गए और उन्होंने 112 अलग-अलग तरीके सिखाए और कहा बस इतना ही है एक सुन्दर कहानी है कहानियों के लिए समय नहीं है तो उन्होंने 112 अलग-अलग तरीके बताए जिन से कोई इंसान अपने चरम तक पहुँच सकता है और ये 112 तरीके शरीर के 112 चक्रों से जुड़े हैं असल में चक्रे 114 हैं लेकिन उनमें से दो शरीर के बाहर हैं उन दोनों को उन्होंने छोड़ दिया और उन्होंने कहा कि जब आप शरीर में हैं तब आत्म ज्यान प्राप्त करने के 112 तरीके हैं इसका मतलब है कि शरीर का हर चक्र, पूर्जा तंत्र के मिलने का हर बिंदू परम ज्यान की प्राप्ति का एक मार्ग है तो उन्होंने कुछ भी नहीं छोड़ा तो बुद्ध उनके काम का एक छोटा सा आंश है मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि गौतम खुद जंगल में जाकर यूही नहीं बैठ गए उन्होंने अपनी साधना के पहले आठ साल देश भर के विभिन गुरूँं के साथ बिताए और इस आध्यात्मिक प्रक्रिया का पूरा आधार ये ज्ञान वास्तव में शिव से ही आया है ये दुनिया के जिस भी हिस्से में बुनियादी आध्यात्मिक प्रक्रिया इसी आधार से आती है और इसे कितने ही अलग-अलग रूपों में दुनिया के विभिन हिस्सों में ले जाया गया है ये इतने ज्यादा अलग-अलग इसी लिए दिखते हैं क्योंकि ये 112 तरीके एक दूसरे से पूरी तरह से अलग दिखते हैं तो शिव और बुद्ध में क्या अंतर है? ये सवाल उप्युक्त नहीं है बुद्ध ने शिव के किस पहलू पर काम किया? उन्होंने जागरुक्ता के मार्क पर काम किया जो बस एक पहलू है ये काफी एक आयामी है लेकिन गौतम बुद्ध का महत्व ये है कि उनका तरीका बहुत वैग्यानिक और क्लिनिकल है वो एक लौजिकल माइंड को अच्छे लगते हैं लेकिन शिव तो बस वो इस तरह भी बैठते थे कई बार वो एक तपस्वी की तरह बस अचल होकर बैठते थे लेकिन कई बार वो किसे प्यक्कड की तरह मतवाले होकर नाचते थे वो हर तरह की अवस्थाओं में होते थे क्योंकि उन्होंने खुद को किसी खास आयाम से सीमित नहीं किया उन्होंने जीवन के हर पहलू को एक्स्प्लोर किया तो आप जिसे बुद्ध का मार्ग कहते हैं वो बस एक पहलू है इन 112 मार्गों में से और बहुत से दूसरे लोग तमाम दूसरे पहलू लेकर आए लेकिन वो एक-एक मार्ग रहे है इन साथ शिश्यों में से इन सब्त रिशियों में से जो रिशी दक्षिन की ओर गए दक्षिन का मतलब है जो भी जगा हिमालाई के दक्षिन में है मैं सबी मुंबई वासियों से कह रहा हूँ हिमालाय के दक्षिन में जो भी है वो दक्षिन है तो अगस्त मुनी दक्षिन की और गए और वो खास कर विंदि परवतों से आगे की तरफ सक्री हो गए आपने विंदि परवत की वो कहानी तो सुनी होगी जब वो अगस्ति मुनी के सामने जुग गया था और वो कभी वापस नहीं आए तो आपको वो कहानी पता है? नहीं? आपको भारत के बारे में कुछ चीज़ें जाननी चाहिए तो उन्होंने अपना विस्तार खासकर दखन के पठार में इस तरह किया कि उन्होंने वहां की हर इंसानी बस्ती को छुआ आप जहां भी देखें आप अगस्ति मुनी के किस्से सुनेंगे और उन्होंने ये Action for Rural Rejuvenation शुरू किया उन्होंने एक भी इंसानी बस्ती को नहीं छोड़ा वो हर किसी के जीवन में आध्यात्मिक प्रक्रिया को लेकर आए कहा जाता है कि वो 4000 साल से ज्यादा जिन्दा रहे हमें नहीं पता कि वो कितना जीवित रहे लेकिन उनका जीवनकाल एक सामान ये जीवनकाल नहीं था ये असाधारन रूप से लंबा था जब आप उनके द्वारा चले गए मीलों को गिनते हैं अगर आपने उनके साथ एक स्पीडो मीटर लगाया होता और ये देखा होता कि उन्होंने कितना रास्ता तै किया तो आपने देखा होता कि वो समय का असाधारन लंबा दौर था हम नहीं जानते कि ये 400 साल था या 4000 साल लोग इसे 4000 साल कहते हैं पर निश्चे ही उन्होंने बहुत लंबा जीवन जिया और उन्होंने हर इंसानी बस्ती को छुआ और ये पक्का किया कि आध्यात्मिक प्रक्रिया उनके जीवन में एक जीती जाकती हकीकत बन जाए आज भी हमें उनके किये काम का फाइदा मिल रहा है दक्षन भारत आज भी उनके काम का लाब उठा रहा है बिना किसी कारण के यहाँ एक तरह की स्थिर्ता जो आपको दिखाई देती है यह उनके काम का नतीजा है क्योंकि वो लोगों के जीवन में योग को किसी लेबल के बिना किसी धाचे के बिना बस एक जीवन प्रक्रिया की तरह लेकर आए आप सुबा उटकर जिस तरह से दाँच साफ करते हैं, खाना पकाते हैं, खाते हैं, इस सब को उन्होंने एक आध्यात्मिक प्रक्रिया बना दिया और हम आज भी इसके फायदे उठा रहे हैं अगर आप इस धर्ती पर कहीं भी किसी भी आध्यात्मिक प्रक्रिया को देखें तो आप पाएंगे कि वो उन 112 तरीकों से अलग नहीं है जिनको शिव ने खोजा था तो गौतम और शिव के तुलना करना उप्युक्त नहीं है मैं गौतम का बहुत आदर करता हूँ इसमें कोई शक नहीं है उनका कारे भी जवरदस्त है उन्होंने एक विशाल आध्यात्मिक लहर पैदा की जो ढ़ाई हजार साल बाद आज भी जारी है लेकिन ये तुलना के योग्य नहीं है किसी भी तरह से तुलना के योग्य नहीं है हम बस इतना कह सकते हैं कि शिव के काम में गौतम का काम एक छोटे अंश की तरह शामिल है ये एक प्रतिशत से भी कम है क्योंकि 112 तरीकों में से गौतम ने एक पर काम किया और महतुपून चीज ये है कि उन्होंने इसकी अच्छी मार्केटिंग की और उन्होंने हजारों लोगों को उस मार्क पर चलने के लिए प्रोथसाहित किया यही उनकी सफलता है लेकिन शिव मार्केटिंग करने के लिए थोड़े ज्यादा ही नशे में थे आपको उनके लिए मार्केटिंग करनी चाहिए वो मार्केटिंग नहीं करेंगे लेकिन फिर भी मुझे आम तोर पर यह माना जाता है आज से 40 से 60 हजार साल पहले उन्होंने अपना काम शुरू किया था लेकिन 60 हजार साल या 40 हजार साल बाद भी या जीवित है आप इसे नश्ट नहीं कर सकते आप इसे नश्ट नहीं कर सकते जब तक मेरा जीवन पूरा होगा मुझे यकीन है कि जितने लोगप्रिये वो आज हैं मैं उन्हें उससे थोड़ा और लोगप्रिये बना कर जाऊंगा